नानी वो था।
बच्चों, आज मैं फिर वेलकम कर रहा हूँ आपका हमारे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के चैप्टर में। आपको पता है कि आजकल हम ये नए मेथड से रिकवरी कर रहे हैं। तो आज भी मेरे पास कुछ एक क्वेश्चंस हैं जो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। सो, कई बच्चों को कल थोड़ी प्रॉब्लम थी तो मैंने उनकी प्रॉब्लम रिजॉल्व कर दी थी। सो, अब आपको कोई भी ट्रबल आती है तो बेटा आप लोग मुझे कॉल कर सकते हो मैसेज कर सकते हो। और आपके क्वेश्चंस के आंसर मैं दे सकता हूँ चाहे तो आप मुझे फ़ोन कर लेना चाहे आप मुझे कॉल कर मैसेज कर लेना व्हाट्सएप के ऊपर मैं एक्सप्लेन कर दूँगा। ओके सो आज मेरे पास पहला क्वेश्चन है हमारा। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम लोग पी ब्लॉक कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन गैस क्यों होती है रूम टेम्परेचर पे? आप सभी को मैंने प्लस वन में सिखा दिया था कि सबसे छोटे छोटे जो एलिमेंट होते हैं ना बेटा। हाँ जी। आ, जो छोटे छोटे एलिमेंट होते हैं जो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होते हैं बेटा वो एलिमेंट है ऑक्सीजन फ्लोरिन और नाइट्रोजन। और ऑक्सीजन फ्लोरिन और नाइट्रोजन के बारे में भी आपको बताना चाहूँगा कि ऑक्सीजन फ्लोरिन और नाइट्रोजन ही ऐसे एलिमेंट हैं जो कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर सकते हैं। अब ऑक्सीजन रूम टेम्परेचर पे गैस क्यों है? आपको पता है ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल हमेशा O2 की फॉर्म में होता है। और क्योंकि ये O2 की फॉर्म में होता है सो इसके अंदर डबल बॉन्ड बनते हैं ऑक्सीजन के अंदर, क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड बनते हैं और इसमें टाइट बॉन्डिंग होती है, स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होती है, इसमें डी ऑर्बिटल भी अवेलेबल नहीं होता क्योंकि इसका साइज छोटा होता है। इन कारणों के करके जो ऑक्सीजन आपको हमेशा बेटा गैस की फॉर्म में मिलेगा रूम टेम्परेचर पे पड़े इसको। In oxygen molecule oxygen atom are held together through double bond that is covalent bond. Due to small size and non-availability of d orbital in the valence shell of oxygen and presence of weak van der Waals forces, oxygen exists as gas at room temperature. So एक तो ऑक्सीजन का साइज छोटा होता है, उसमें डबल बॉन्ड होता है, उसके पास खाली डी ऑर्बिटल नहीं होता। जितने भी बेटा मल्टीपल बॉन्डेड मॉलिक्यूल होंगे ना, उस वो होते ही गैस हैं। जैसे अगर O2 अगर गैस है तो ऐसे N2 भी गैस है, N2 भी मल्टीपल बॉन्डेड एलिमेंट है, हमारा मॉलिक्यूल है, N2 के अंदर भी ट्रिपल बॉन्ड होता है, वो भी गैस है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया आपको। अब अगले क्वेश्चन पे आता हूं।
अगला क्वेश्चन है कि हमारे पास ओ एफ सिक्स कंपाउंड है, ये क्यों नहीं बनता? बेटा ओ एफ सिक्स कंपाउंड बनाने के लिए ऑक्सीजन के पास सिक्स अनपेड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, और ऑक्सीजन अपने अपने सिक्स अनपेड इलेक्ट्रॉन कहाँ से कर लेगा बेटा? वो तो अपनी ऑक्टेट एक्सपैंड ही नहीं कर सकता, क्योंकि ऑक्सीजन के अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो वह one S two, two S two, two P four, ठीक है, टू पी फोर तक ये जा रहा है, पर इसके पास खाली डी ऑर्बिटल होगा तभी तो अपनी वैलेंसी एक्सपेंड करेगा। कल मैंने आपको जो ऊपर क्वेश्चन करवाया था, और वो क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था कि जो ऑक्सीजन और सल्फर को अगर हम कंपेयर करें, जो सल्फर होता है वो एक्साइटेड स्टेट क्यों शो कर देता है, उसमें आपको वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स क्यों मिल जाती हैं। फिर मैंने आपको बताया था कि सल्फर अपने इलेक्ट्रॉन्स को सिंगली अपने खाली डी ऑर्बिटल में भेज सकता है और प्लस सिक्स तक ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर सकता है। सो, जो काम सल्फर कर रहा है ना बेटा, ऑक्सीजन नहीं शो कर सकता, क्योंकि बेटा ऑक्सीजन के पास तो एम्प्टी डी ऑर्बिटल ही नहीं है। वो अपनी ऑक्टेट को, अपनी वैलेंसी को एक्सटेंड नहीं कर सकता, यानी अपनी जो ऑक्सीडेशन स्टेट को है एक्सपेंड नहीं कर सकता। क्यों नहीं एक्सपेंड कर सकता? क्योंकि उसके पास बेटा खाली डी ऑर्बिटल नहीं है, तो इस करके ओ एफ सिक्स नहीं बनता। ओ एफ सिक्स आखिर में बनेगा कब? तभी बनेगा ओ एफ सिक्स अगर ऑक्सीजन आपके पास छह अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे, वो अपने जो पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है उनको खाली डी ऑर्बिटल में शिफ्ट करेगा, पर ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि ऑक्सीजन के पास तो खाली डी ऑर्बिटल नहीं है। तो पढ़े, In order to form OF6, six half-filled orbitals should be present in oxygen to overlap with 2p half-filled orbital of fluorine atom. But oxygen has only two half-filled orbital in its electronic configuration. Since oxygen does not have d orbital, empty d orbital in its valence shell, it cannot expand its octet or coordination number, therefore it cannot form the compound OF6. तो अभी पहले दो क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन रूम टेम्परेचर पे गैस क्यों है, उसका आंसर मैंने आपको बता दिया कि ऑक्सीजन रूम टेम्परेचर पे गैस इस करके है क्योंकि उसमें डबल बॉन्ड होता है, हमेशा मल्टीपल बॉन्ड होता है। फिर ओ एफ सिक्स कंपाउंड क्यों नहीं बनते? ओ एफ सिक्स कंपाउंड इसलिए नहीं बनते, हाँ जी, ओ एफ सिक्स इसलिए नहीं पॉसिबल क्योंकि ऑक्सीजन के पास डी ऑर्बिटल नहीं होता, वो अपनी ऑक्टेट को एक्सपेंड नहीं कर सकता। अब आगे हमारे पास क्वेश्चन आ गया कि एच टू एस जो है वो हमेशा रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करता है, यानी वो हमेशा इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट डोनेट कर सकता है, ठीक है, while SO2 can act as both reducing agent as well as oxidizing agent. मतलब SO2 एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट भी कर सकता है और इलेक्ट्रॉन डोनेट भी कर सकता है। तो इसको हम कैसे एक्सप्लेन करेंगे?
तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए सबसे पहले बेटा हम ना H2S की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं। H2S आपको पता है कि H2S में दो हाइड्रोजन है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालते हैं? जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी होती है उसको हम X ले लेते हैं। तो आपको पता है कि हाइड्रोजन के ऊपर क्या चार्ज होता है, हाइड्रोजन के ऊपर प्लस वन का चार्ज होता है ना। तो यहाँ पे कितने हाइड्रोजन हो गए हमारे पास, दो, तो प्लस वन इंटू टू, ठीक है, plus x equal to zero. तो x equal to क्या हो जाएगा, माइनस टू। तो यहाँ पे H2S में अगर हम देखें सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आ रही है, माइनस टू। अब जरा SO2 के अंदर निकाल के देखें क्या आती है, तो X हो गया हमारा सल्फर प्लस ऑक्सीजन पे माइनस टू का चार्ज होता है, तो minus two into two equal to zero, तो X हो गया हमारा, आ, X हो गया प्लस ब्रैकेट में minus four equal to zero, तो x की वैल्यू आ गई हमारे पास प्लस फोर। सो बेटा H2S के अंदर sulphur minus two oxidation state में है और SO2 के अंदर sulphur plus four oxidation state में है। तो H2S में अगर minus two H two S में अगर माइनस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है, सो ये तो बेटा सिर्फ इलेक्ट्रॉन डोनेट ही कर सकता, it can only donate electron, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन सिर्फ डोनेट कर सकता है, तो that's why it act as reducing agent. अब जरा हम बात करते हैं SO2 के बारे में। SO2 में हमारे पास क्या है जी, प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो ये इन बिटवीन आ गई, माइनस टू से लेके प्लस सिक्स से लेके बीच में आ गई प्लस फोर। सो बेटा SO2 electron lose भी कर सकता है, प्लस सिक्स में भी जा सकता है, SO2 electron gain भी कर सकता है, माइनस टू में भी जा सकता है, यानी sulphur dioxide can lose electron, तो अगर ये इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगा। SO2 can gain electron, तो ये इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगा। ये रीजन है कि सल्फर डाइऑक्साइड ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट दोनों की तरह बिहेव करता है, जबकि जो H2S है वो सिर्फ रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है, यानी इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, ले नहीं सकता। तो ये रीजन है H2S is reducing in nature, whereas SO2 is acidic, uh, reducing as well as oxidizing. फिर अगला क्वेश्चन हमारे पास आ रहा है कि सल्फर सॉलिड है जबकि ऑक्सीजन गैस क्यों है रूम टेम्परेचर पे।
सल्फर सॉलिड है, ऑक्सीजन गैस की। सबसे पहली बात अभी ऊपर ही हमने इस क्वेश्चन को कर लिया कि जो बेटा जो ऑक्सीजन होता है ना, उसका साइज बहुत छोटा होता है, उसमें डबल बॉन्ड होता है, साइज छोटा, डबल बॉन्ड और वेरी स्मॉल साइज होने के कारण ये हमेशा गैशियस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। मैंने आपको पहले बताया कि जितने भी मल्टीपल बॉन्डेड मॉलिक्यूल होते हैं, चाहे अगर उनमें डबल बॉन्ड हो, अगर उनमें ट्रिपल बॉन्ड हो, वो गैशियस फॉर्म में ही मिलेंगे आपको। और जितने भी मॉलिक्यूल हैं जिनके अंदर सिंगल बॉन्ड है वो यूजुअली सॉलिड। तो सल्फर का तो बेटा एक तो साइज बहुत बड़ा हो गया और ऊपर से इसकी कैटिनेशन पावर, ये सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी है, इस करके ये हमेशा आपको पकड़ रिंग लाइक स्ट्रक्चर में सल्फर मिलेगा। तो सल्फर हमेशा आपको किस फॉर्म में मिलेगा? सॉलिड फॉर्म में मिलेगा रूम टेम्परेचर पे। और ऑक्सीजन आपको किस फॉर्म में मिलेगा रूम टेम्परेचर पे? गैस की फॉर्म में मिलेगा। समझ आ गया? अगला question, S F six well known है but S H six is not known. बेटा एस एफ सिक्स बनाने के लिए ना आ, हमारे पास एस एफ सिक्स में छह फ्लोरीन लगे हैं, एस एच सिक्स में छह हाइड्रोजन लगे हैं। फ्लोरीन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है और फ्लोरीन इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है तो वह इजीली सल्फर के छह इलेक्ट्रॉन्स को एक्साइट कर सकता है। ये देखो कर दिया, थ्री एस वन हो गया, थ्री पी थ्री हो गया, थ्री डी और बाहर वाले डी ऑर्बिटल में भी इसने दो इलेक्ट्रॉन जंप करवा लिए। एक्चुअल में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होनी चाहिए थी? Three S two, three P four, पर क्या हो गया, एक इलेक्ट्रॉन थ्री एस का आगे जंप कर गया डी में, एक इलेक्ट्रॉन थ्री पी का आगे जंप कर गया डी में। तो अब कितने अनपेड हो गए? One two three four five six. So ये तीन अन, छह अनपेड इलेक्ट्रॉन किसके करके? सिर्फ इस सल्फर फॉस्फोरस फ्लोरीन के करके हैं। फ्लोरीन इतना ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है कि वो इजीली सल्फर के छह इलेक्ट्रॉन्स को एक्साइट करके उसको प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में ले जाता है। ये रीजन है कि एस एफ सिक्स पॉसिबल है, एस एफ सिक्स बन जाता है, पर एस एच सिक्स क्यों नहीं बनता? क्योंकि बेटा हाइड्रोजन में तो इतनी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है ही नहीं, और हाइड्रोजन के जो एटम्स हैं क्योंकि इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा नहीं है, ये सल्फर को प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन तक नहीं एक्साइट कर सकते, इनके लिए इम्पॉसिबल है। इस कारण से एस एफ सिक्स बन जाता है, एस एच सिक्स नहीं बनता, क्योंकि fluorine is highly electronegative, it can easily excite sulfur to plus six oxidation state, but in hydrogen is not electronegative, it cannot excite sulfur to plus six oxidation state. Due to this reason SF6 is known but SH6 is not known. अच्छा, अब हमारा अगला क्वेश्चन आ गया। अगला क्वेश्चन है कि SF6 is not easily hydrolyzed though thermodynamically it is feasible, whereas SF4 is easily hydrolyzed. SF4 easily hydrolyze क्यों हो जाता है? तो हमारे पास दो मॉलिक्यूल हैं, एक हमारे पास है एस एफ सिक्स और एक हमारे पास है एस एच सिक्स।
तो कहता है एस एफ सिक्स पानी में बिल्कुल नहीं घूमता, घुलता, जबकि एस एफ फोर पानी में घुल जाता है, ऐसा क्यों है? ठीक है, तो आइए अब हम इसके बारे में बात करते हैं। सो, बच्चों, अगर मैं आपको एस एफ सिक्स बना के दिखाऊं, देखो जी एस एफ सिक्स की अब आपको पता सल्फर की वैलेंसी छह, तो यहाँ पे ऑक्टाहेड्रल शेप होगी, छह फ्लोरीन एटम होंगे यहाँ पे इसके अराउंड, ठीक है, छह के छह फ्लोरीन एटम ने छह उसकी जो ऑक्टेट है उसको, उसके जो भी उसके आउटर मोस्ट एट इलेक्ट्रॉन थे उनको यूज कर लिया। अब आप नोटिस करो सारी तरफ से सल्फर पूरी तरह पैक हो चुकी है, क्योंकि सल्फर पूरी तरह पैक है, स्टेरिकली पैक्ड है, इस करके वाटर का मॉलिक्यूल अंदर एंट्री नहीं मार सकता। एक तो ये रीजन है बेटा कि जो वाटर में एस एफ सिक्स नहीं घुलता। दूसरा रीजन ये है कि आपको पता है वाटर में हमेशा ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर होते हैं और ये दो लोन पेयर फ्लोरीन को दे सकता है ताकि बॉन्ड बने, पर प्रॉब्लम हमारे यहाँ पे ये है फ्लोरीन के पास खाली ऑर्बिटल है ही नहीं, डी ऑर्बिटल है नहीं। फ्लोरीन का साइज इतना छोटा है और उसके पास खाली डी ऑर्बिटल नहीं है, इस करके फ्लोरीन वाटर के मॉलिक्यूल से और lone pair of electron accept नहीं कर सकता। एक ये रीजन है जिसके कारण फ्लोरीन और वाटर के बीच में बॉन्ड नहीं बनता। दूसरा, fluorine is closing all over side से उसने सल्फर को बंद करके रखा हुआ है। सो बेटा ये रीजन है कि एस एफ सिक्स पानी में डिसॉल्व नहीं होता। क्यों नहीं डिसॉल्व होता? एक तो ये एस एफ सिक्स में ऑक्टाहेड्रल अरेंजमेंट है, ज्योमेट्री है, जिसमें सल्फर को छह की छह साइड से फ्लोरीन ने कवर किया हुआ है। दूसरा, आ, जो वाटर है वो फ्लोरीन को लोन पेयर नहीं दे सकता क्योंकि फ्लोरीन के पास लोन पेयर एक्सेप्ट करने के लिए डी ऑर्बिटल ही नहीं है। अब जरा हम पहुंचे एस एफ फोर में क्या हो रहा है देखें। एस एफ फोर में सबसे पहले तो आप नोटिस करो कि किस तरह की शेप होगी। You remember मैंने आपको सीसॉ शेप करवाई थी, तो यहाँ पे बेटा सीसॉ ही होगी। एस एफ फोर में सीसॉ शेप है और ये देखो इसका लोन पेयर नजर आ रहा है आपको, ठीक है, ये हमारे पास आ गया। अब आप नोटिस करो सीसॉ, सबसे पहले एक तो ये मॉलिक्यूल ओपन है, ये देखो यहां से क्लोज है, क्लोज है, पर ये पूरा एरिया इसका ओपन पड़ा, तो आसानी से वाटर अटैक कर सकता है और वाटर इसको डिसॉल्व कर सकता है अपने में। दूसरी बात, सल्फर के पास लोन पेयर है, पर सल्फर के पास एम्प्टी डी ऑर्बिटल भी तो है, एम्प्टी डी ऑर्बिटल भी है। एम्प्टी डी ऑर्बिटल होने के कारण सल्फर वाटर के लोन पेयर को भी एक्सेप्ट कर सकता है अपने अंदर।
सो, दो चीजें जो वहाँ पे पॉसिबल नहीं थी एस एफ सिक्स में, वो एस एफ फोर में पॉसिबल है। एक तो मॉलिक्यूल पूरी तरह क्लोज नहीं हुआ, ओपन है, वाटर का अटैक हो सकता है, पानी में डिजोल्व हो सकता है मॉलिक्यूल ये। दूसरा सल्फर के पास खाली डी ऑर्बिटल है और डी ऑर्बिटल खाली होने के कारण क्या हो जाएगा, इजीली सल्फर वाटर का लोन पेयर एक्सेप्ट कर लेगा, यानी वाटर सल्फर को डिसॉल्व कर देगा। तो ये रीजन है कि एस एफ सिक्स वाटर के अंदर डिसॉल्व नहीं होता, हाइड्रोलाइज नहीं होता, जबकि एस एफ फोर वाटर में हाइड्रोलाइज होता है। क्यों? फिर से एस एफ सिक्स में ऑक्टाहेड्रल अरेंजमेंट होती है, क्लोज स्ट्रक्चर होता है और पूरी तरह पैक होता है ये मॉलिक्यूल, और वाटर अपना लोन पेयर फ्लोरीन को नहीं दे सकता क्योंकि फ्लोरीन के पास डी ऑर्बिटल नहीं, इस करके वाटर में एस एफ सिक्स नहीं घुलता। एस एफ फोर में मॉलिक्यूल पूरी तरह पैक नहीं है, आधा ओपन है, तो वाटर का अटैक हो सकता है। दूसरा जो सल्फर है वो इजीली वाटर का लोन पेयर ले सकता है, जिससे पानी में एस एफ फोर डिसॉल्व हो जाएगा। और अब हम पहुँच गए हमारे लास्ट क्वेश्चन पे कि sulphur greater tendency of catenation क्यों शो करता है सेलेनियम से। ये रहा, sulphur exhibit greater tendency for catenation than selenium. उसका सिंपल आंसर है बेटा, जैसे जैसे आप टॉप टू बॉटम आते हो ना, सबसे पहले आप नोटिस करो कि आपके एटम का साइज बढ़ेगा। अब एटम का साइज बढ़ेगा तो मेटल मेटल बॉन्ड की जो स्ट्रेंथ है वो वीक हो जाएगी। तो सल्फर का जो मेटल मेटल बॉन्ड है वो बड़ा स्ट्रांग होता है, इस करके वो अच्छी कैटिनेशन भी शो करती है। पर सेलेनियम का इतना बड़ा साइज हो जाता है कि उसके अंदर मेटल मेटल बॉन्ड तो बेटा बहुत वीक हो जाएगा। इस कारण से जो सल्फर होता है वो ग्रेटर टेंडेंसी शो करता है कैटिनेशन की, selenium low lower tendency show करता है। क्यों? क्योंकि सल्फर में मेटालिक बॉन्ड स्ट्रांग है, कैटिनेशन पावर ज़्यादा होगी। सेलेनियम में मेटालिक बॉन्ड वीक है, कैटिनेशन पावर वीक होगी, क्योंकि सेलेनियम का साइज बहुत बड़ा हो जाता है। सो बेटा ये आज का मेरा लेक्चर था पी ब्लॉक के ऊपर। I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ आए होंगे। तो इन सभी को आज हमने कितने क्वेश्चन किए हैं? One two three four five six and seven. तो इन सभी क्वेश्चन को कॉपी में अच्छे से उतार लेना, याद कर लेना। कोई भी डिफिकल्टी हो you can WhatsApp me, text me, call me, I am always available. Stay safe, stay home.